सभी आधर निये मुख्यमंत्री गाण, केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी, गवर्नार्ण्स, लेटेन गवर्नार्ण्स, आप सब को नवश्खार, अनलॉक वन को दो सब्ता हो रहे हैं, इस दोरान जो अनुभव आये हैं, उसकी समिक्षा, उन पर चर्चा हमें आगे के लिए बहुत उप्योगी हो सकती है, आज की इस चर्चा में मुझे भी आपसे काफी कुछ जानने का अवसर मिलेगा, ग्राउंड रियालिटी क्या है उसको समझने का अवसर मिलेगा, आज की चर्चा के निकले पॉइंट्स, आपके सुझाव, देश को आगे की रणरिक्ति बनाने में अवस्च्य मदद करेंगी, साथ यो किसी भी संकट से निपटने के लिए, टाइमिंग का बहुत महत्व होता है, सही समय पर लिये गए फैसलों ने देश में कोरोना संक्रमन को नियंत्रित करने में बहुत मदद की है, बविश में जब कभी भारत की कोरोना के खिलाब लड़ाय का अध्यान होगा, तो ये दौर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दौरान हमने साथ मिलकर के काम किया, कोपरेटिव फर्डरिलिजम का सर्वोत्तम उधारन प्रस्थुत किया, साथियों जब कोरोना दुनिया के अनेग देशों में चर्चा का विशव भी नहीं बना था, तब भारत ने इस से निपटने के लिए तैयारियां शुरू कर दी थी, फैसले लेने शुरू कर दिये थे, हमने एक एक भारतिये की जिन्दगी को बचाने के लिए दिन रात मेहनत की है, बीते हप्तों में हजारों की संख्या में हमारे भारतिये भाई भेहन विदेश से अपने वतन वापिस लौटे हैं, बीते हप्तों में, लाखों की संख्या में प्रवासी स्रमीक अपने अपने गाउं पहुँचे हैं, रेल, रोड, एर, सी, सारे मार्क करीब करीब अब खुल चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारी इतनी जनसंख्या होने के बावजूद भारत में कोरोना संक्रमान उस जैसा विनायस्कारी प्रभाव नहीं दिखा पाया, जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफ़त पैदा की हैं, दुनिया के बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स हेल्थ के जानकार लोकडाउन और भारत के लोगों द्वारा दिखाये गए अनुशाचन की आज भारी चर्चा हो रही है, आज भारत में रिकवरी रेट पचास पतितत से उपर चला गया है, आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है जहां कोरोना संक्रमीत मरीजों का जीवन बच रहा है, कोरोना से किसी की भी मृत्यू दुखद है, हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यू असहज करने देने वाली है, लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं, जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्यू हो रही है, अब अनेक राज्यों के अनुभव, आज आत्मविश्वास जगाते हैं, कि भारत कोरोना के इस सग्गट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है, अपनी अर्थववस्ता को तेजी से सम्हाल सकता है, साथ्यों बीत्वे दो हपते के अनुलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबग ये भी दिया है, कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें, सारे दिशान दिर्दोशों को मानते रहें, तो कोरोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा, इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत ज़्यादा जोड़ देना अनिवारिया है, आवशक है, बीना मास्क या फेस कवर के गर से बाहर निकलने की अभी कलपना करना भी सही नहीं है, ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाख है, उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी, इसलिए दोगज की दुरी का हमारा मंत्र हो, दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबुन से हाथ दोनी की बात हो, सेनिटाइजर का इस्तेमाल हो, ये सभी बहुत गंबीर तासे किये जाने चाहिए, खुद की सुरक्षा के लिए, परिवार की सुरक्षा के लिए, विशेशकर, गर के बच्चों और बुजर्गों की सुरक्षा के लिए, ये बहुत जरूरी है, अब तक लगभग साहरे ओफिसिस खुल चुके हैं, प्राइवेट सेक्टर में भी लोग ओफिस जाने लगे हैं, बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है, तो इस सारे उपाए ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे, थोड़ी सी भी लापरवाई, थोड़ी सी भी डिलाई, अनुशाचन में कमी, कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा, और इतने दिनों की जो तपस्या है, उस पर पानी फिर जाएगा, हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है, कि हम कोरोना को जितना रोग पाएंगे, उसका बढ़ना जितना रोग पाएंगे, उतना ही हमारी अर्थववस्ता खुलेगी, हमारे दप्तर खुलेंगे, मार्केट खुलेंगे, ट्रांस्पोर्ट के साधन खुलेंगे और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे साथियों, आने वाले दिनों में, अलग अलग राज्यों में एकनॉमिक एक्टिविटी का जिस तरफ विस्तार होगा, उससे मिले अनुभव दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुँचाएंगे बीते कुछ हफ्तों के प्रयासों से हमारी अर्थेववस्ता में ग्रीन सूट्स दिखने लगे हैं पावर कंजंप्शन जो पहले गड़ता जा रहा था वो अब बढ़ना शुरू हुआ है इस साल मई में फर्टिलाइजर की सेल बीते साल मई की अपेक्षा दो गुनी हुई है इस बार खरीब की बुगाई बीते साल की अपेक्षा करीब बारा तेरा परसंट जादा हुई है टू विलर्स का प्रोडक्शन लॉकडाउन से पहले के स्तर का करीब करीब 70 प्रतिशक तक पहुच चुका है रिटेल में डिजिटल पेमेंट भी लॉकडाउन से पहले के स्तिती में पहुच चुका है इतना ही नहीं मई में टॉल करेक्शन में बढ़ोत्री होना एकोनोमिक एक्टिविटी में बृद्धी को दिखाता है लगातार तीन महिने तक एक्सपोर्ट में कमी के बाद जूर में एक्सपोर्ट फिर से बाउंस बैक करके पिछले साल के प्री कोविर पिरियड में पहुच गया है यह तमाम संकेत है जो हमें प्रोथसाहित कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे हैं साथियों आप एसे अधिकतर राज्यों में एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और एमेसेमीज का हिस्सा बहुत बड़ा है आत्मन दिर्भर भारत अभ्यान के तहट बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टरस के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं एमेसेमीज को सपोर्ड करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिये गए हैं समय बद्द तरीके से एमेसेमीज को बैंक से क्रेडित दिलाने का प्रयास हो रहा है सो करोड रुपिय तक के टर्न ओवर वाले उद्द्दोगों को 20% अतिरिक क्रेडिट के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्द्द्दोगों को तेजी से क्रेडिट मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे लोगों को रोजगार दे पाएंगे सात्यों हमारे यहां जो smaller factors हैं उन्हें guidance की hand holding की बड़ी ज़रुत है मुझे पता है आपके नेत्रुतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है ट्रेड और इंडस्री अपनी पुरानी रफ्तार पकड़ सकें इसके लिए value change पर भी हमें मिलकर काम करना होगा राज्यों में जहां कहीं पी specific economic activity points हैं वहां 2400 घंटे काम हो सामानों की loading, unloading तेजी से हो एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में स्थानी स्तर पर किसी तरह की दिक्क अपना हो तो economic activity और तेजी से बढ़ेगी साथ्यों किसान के उत्पात की marketing के खेतर में हाल में जो reforms किये गए हैं उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा इससे किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे उनकी आय बढ़ेगी और खराब मौसम के कारण, storage के अभाव के कारण उनको जो नुक्सान होता था उसे भी हम कम पर कर पाएंगे जब किसान की आय बढ़ेगी तो मनिश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राज की अर्थिवरस्ता की गती भी बढ़ेगी विशेशत तोर पर नौर्थी शोन हमारे आदिवासी इलाकों में फार्मिंग और होटिकल्चर इसके लिए अनेक अवसर बनने वाले हैं और्गेनिक प्रोडक्ट्स हो बांबू प्रोडक्ट्स हो दूसरे ट्राइबल प्रोडक्ट्स हो उनके लिए नए मार्केट का अद्वार खुलने वाला है लोकल प्रोडुक्त के लिए जिस क्लस्टर बेज रनदीति की गोशना की गई है उसका भी लाप हर राज्य को होगा इसके लिए जरूरी है कि हम हर ब्लॉक हर जीले में ऐसे प्रोडुक्त की पहचान करें जिनकी प्रोसेसिंग या मार्केटिंग करके एक बहतर प्रोडुक्त हम देश और दुनिया के बाइजार में उतार सकते हैं साथ्यों बीते दिनों आत्मन दिरभर्द भारत अभियान के तहट जितनी भी गोशनाय की गई हैं वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रे इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है इस प्रिष्ट भूमी में कोरोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाब हैं जो तयारिया हैं वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुक हूँ और मुझे पका विश्वास है कि अनुभव के आधार पर आपकी जो बाते आएगी वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आएगी मैं ग्रमंत्रीजी से आगर करता हूँ कि वे आगे की चर्चा का संचालन करे